अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहती हूँ मैं आपको अपने चैनल में। आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस तरीके से आप दो तरह के cut work को बहुत ही आसानी के साथ, बहुत ही परफेक्टली, बहुत ही कम टाइम में कैसे कट कर सकते हैं। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि किस तरीके से आप अपने ड्रेस के किसी भी एरिया पे इसको पेस्ट करके कैसे बहुत ही आसान तरीके से स्टिच कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन पे क्लिक करके कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन पे भी क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सबसे पहले हम इन cut work को कट कर लेंगे। दो तरह के यहाँ पे मैं आपको cut work कट करना बताऊंगी। सबसे पहले तो यहाँ पे जो बुकरम की मैंने सबसे पहले ये जो लंबाई है ये मैंने चार इंच ली थी और चौड़ाई आप अपने एरिया के अकॉर्डिंग ले लें, जितनी भी आपका जिस एरिया पे आपको बनाना है उतना ले लेंगे। सबसे पहले ये मैंने एक इंच का निशान लगाया है ऊपर और ये लाइन ड्रॉ कर देंगे इस तरीके से। उसके बाद मज़ीद एक इंच का निशान लगाऊंगी। एक इंच से एक पॉइंट कम लिया है मैंने, आप पूरा एक इंच भी ले सकते हैं। मैंने एक इंच से एक पॉइंट कम पे ये निशान लगाए हैं और यहाँ पे भी एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इसके बीच में हम गुलाई वाला एक डिज़ाइन बनाएंगे जिसमें हम ढाई ढाई इंच के इस तरीके से सबसे फ्रंट वाली लाइन पे निशान लगाएंगे। देख सकते हैं ये ढाई ढाई इंच के मैंने निशान लगाए हैं। दूसरी लाइन पे इस ढाई इंच का हाफ कर लेंगे। सबसे पहले इस तरीके से आप इंची टेप को हाफ करके इस तरीके से क्रीज लगा सकते हैं बीच में, अगर आपको डिफ़िकल्टी होती है किसी भी आ, किसी भी काउंटिंग का हाफ करने में तो इस तरीके से कर लिया करें। तो ये मैंने क्रीज लगा ली और उस क्रीज के ऊपर ये निशान लगा लिया। सबसे पहला निशान आपने ढाई इंच का हाफ लगाना है, उसके बाद आपने ढाई ढाई इंच के ही मज़ीद निशान लगा लेने हैं इस तरीके से दूसरी लाइन पे भी। अब इन निशानों को इस तरीके से आपने गुलाई देनी है। ये मैंने बहुत ही इजी सी ट्रिक बताई है जिसमें अगर आपको गुलाई देने में मसला हो रहा हो तो इस तरीके से आप निशान लगा के सिंपल इस तरीके से उठाएंगे डॉट, तो इन पॉइंट्स को आपस में मिलाते जाएंगे तो खुद ब खुद ही एक गुलाई की शेप बनती जाएगी। सबसे पहले मैंने डॉट डॉट से इसको आपस में जो था वो मैच कर लिया। उसके बाद इस तरीके से थोड़ी सी लाइन डार्क कर दी है ताकि आपको क्लियरली नज़र आए। देख सकते हैं कितनी परफेक्टली गुलाई आई है। और अब हम इसको कट कर देंगे सेम इसी शेप में जिस शेप में हमने इसका पैटर्न रेडी किया है। तो सबसे पहले आपने बुकरम की जो चौड़ाई है वो चार इंच ले लेनी है, लंबाई उतनी लेनी है जितनी भी आपकी जिस एरिया पे आपने बनाना है उस एरिया की होगी उतनी, जितनी sleeves के आगे बनाना है, ट्राउज़र के बॉटम पे बनाना है, kameez के दामन पे बनाना है, किसी भी जगह पे। अभी जो हमने कट करके निकाला है उसको इस तरीके से नीचे से बिल्कुल इक्वल करते हुए रखेंगे बिल्कुल, और सेम उसी शेप में इसका फिर से एक निशान लगा लेंगे।
ये बहुत ही इजी सी ट्रिक है जिसमें आपको दोबारा से निशान लगा के ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है। सेम जो आपने कट करके निकाला होगा उसी को ले लेंगे और इसको इस तरीके से निशान लगा के मज़ीद कट कर देंगे। ये जो आपने कट करके अंदर से निकालना है इसको बड़ा फिनिशिंग के साथ कट करके निकालना है ताकि इसको भी अगर आप दोबारा कहीं यूज़ करना चाहते हैं तो इसको भी यूज़ कर सकते हैं। देख सकते हैं इस तरीके से ये कोई शेप आई है, जिगजैग शेप जो बिल्कुल गुलाई में आई है। और ये जो हमने कट करके ऊपर नीचे से निकाले हैं इसको भी आप रख सकते हैं और कहीं भी भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए सेकंड जो cut work है उसको कट कर लेते हैं। इसकी भी बुकरम की चौड़ाई सबसे पहले मैंने जो थी वो ले ली है, लंबाई चार इंच ली है। सबसे ऊपर जो हाफ इंच की ये मैंने लाइन ड्रॉ की है, आप निशान लगा के भी ढाई इंच का मेजर करके भी लगा सक, कर सकते हैं। मैंने जो जो निशान है, सॉरी मैंने ढाई इंच की नहीं हाफ इंच की लाइन लगाई है और हाफ इंच की लाइन ऊपर नीचे मैंने लगा ली। उसके बाद हाफ इंच के दरमियान में जो डिस्टेंस था वो तीन इंच बच गया और तीन इंच का हाफ डेढ़ इंच लेके उसके भी पॉइंट की यहाँ पे इस तरीके से आपस में मिला दिया है। टोटल इसकी जो लंबाई थी वो चार इंच थी, तो हाफ हाफ इंच ऊपर की तरफ जब लगाया तो हमारा तीन इंच बच गया था। अब ये हार्ड सा एक पेपर ले लिया है जिसकी चौड़ाई मैंने ली है दो इंच, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, और जो लंबाई ली है वो मैंने डेढ़ इंच ली है। इस तरीके से दो दो इंच का हाफ है वो एक इंच है, तो यहाँ पे इस तरीके से निशान लगा के ये जो नोक है इसको इस तरीके से कॉर्नर से मिला दूंगी। इसको कट करके निकाल लेंगे। इसको इस तरीके से रख के हम लोग ये वाली शेप क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पे मैं फिर आपको एक बार बताती चलूँ कि मैंने हाफ हाफ इंच की ऊपर से पहले एक साइड पे और दूसरी साइड पे भी हाफ इंच की लाइन ड्रॉ की। उसके बाद जो हमारा बीच का जो बच गया था वो तीन इंच बच गया था। तीन इंच का हाफ डेढ़ इंच है, तो डेढ़ इंच पे एक और दरमियान में एक लाइन ड्रॉ की है और उस लाइन के ऊपर रख के ये मैंने cut work लगाए हैं। अब यहाँ पे सबसे पहला निशान मैंने एक इंच का लगाया है। अब दो दो इंच का आपने निशान लगाते जाना है। इस तरीके से डॉट लगा लिए हैं। ये जो हमारी बीच वाली लाइन है उसके ऊपर ये मैंने निशान लगा रही हूँ, देख सकते हैं आप लोग। सबसे पहला निशान एक इंच का लगाया था, उसके बाद हमने दो दो इंच के निशान लगाए हैं। अब सेम जो cut work हमने कट जो पैटर्न बनाया था उसकी उसी के अकॉर्डिंग हम इसको कट कर लेंगे और बहुत एहतियात से आपने इसको कट करके निकालना है। जो आप कट करके निकालेंगे उसको भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखें इस तरीके से कट कर लिया। अब इसी इसी जो बुकरम को जो हमने कट करके निकाली है इसी नोक के ऊपर इसकी जो हमने निशान लगाए थे, पॉइंट के निशान लगाए थे, उसी नोक के ऊपर उसकी नोक रखते हुए उसी निशानों के ऊपर इस तरीके से दोबारा से ड्रॉ कर लेंगे।
ये निशान हमने इसलिए लगाए थे ताकि जो हम दोबारा इसको कट करें तो बिल्कुल मिड में कट हो। तो ये जो हमने निशान पहले लगाए थे उसी के ऊपर उसी cutwork की नोक को रखते हुए दोबारा से ये ड्रॉ कर लिया है। दोबारा से आपको पैटर्न बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है और बहुत ध्यान से आपने इसको इस, इस तरीके से कट करके निकाल लेना है ताकि जो ऊपर और नीचे का जो cut work कट होके निकलेगा उसको भी आप कहीं पे भी किसी भी जगह पे एरिया पे इसका यूज़ कर सकते हैं। ये देखें इस तरीके से। तो ये हमारी कुछ शेप रेडी हुई है। दो तरह के cut work यहाँ पे मैंने कट करना आपको सिखाए हैं, जिसमें से एक मैं कपड़े पे बनाना आपको सिखाने वाली हूँ। यहाँ पे किसी भी कलर कंट्रास्ट का आपने इस तरीके से कपड़ा ले लेने है ले लेना है, जिसकी लंबाई मैंने पाँच इंच ली है और उसके ऊपर इस तरीके से रख के आपने पेस्ट कर देना है। ज़रूरी नहीं कि आप पाँच इंच ही लें, जितनी आपकी ये जो बुकरम की चौड़ाई होगी इससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले लें और इस तरीके से पेस्ट करके साइडों से ये देखिए मैंने एक्स्ट्रा कट कर दिया है कपड़ा। बस इतना इतना आपने बुकरम के साइडों पे छोड़ देना है। जिस कलर कंट्रास्ट का आपने शर्ट के ऊपर बनाना है उस कलर का कपड़ा लेना है यहाँ पे आपने। उसके बाद एक और कपड़े का पीस सेम उतने ही साइज़ में लेके इसके नीचे इस तरीके से रखना है। दोनों कपड़ों की सीधी साइड को आपस में जोड़ते हुए उस ये देख सकते हैं, जोड़ते हुए इस बुकरम के बिल्कुल साथ साथ एक साइड पे सिलाई लगा लेनी है। मैं यहाँ अपने sleeves के आगे आपको बनाना सिखा रही हूँ। आप ट्राउज़र के बॉटम पे, kameez के दामन पे या किसी भी एरिया पे जहाँ पे भी आप इसको बनाना चाहते हैं तो सेम इसी मेथड को फॉलो करते हुए बना सकते हैं। अब तकरीबन एक पैर का कपड़ा छोड़ते हुए इस सिलाई के साथ साथ जो बाकी कपड़ा है उसको कट कर देंगे। अब ये जो हमने एक पैर का कपड़ा छोड़ा था इसमें छोटे छोटे कट लगा देंगे ताकि जब हम इसको फोल्ड करें तो कोई भी झोल ना आए। ये देखें इस तरीके से कट लगा लिए हैं। अब इसको इस तरीके से फोल्ड करके दूसरी तरफ कपड़े को टर्न कर लेंगे। दरमियान वाला जो इसका जो स्पेस है उसको इस तरीके से इस तरीके से स्ट्रेच करते हुए इस तरीके से स्ट्रेच करते हुए सेट कर लेंगे, बिल्कुल भी झोल नहीं आएंगे। अब मैं आयरन के साथ इसको अच्छे से बिठा के दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पे अच्छे से आयरन से इसको सेट कर लिया है। अब ये जो कपड़ा हमने फोल्ड किया था इसको कट कर देंगे ताकि जो नीचे का हमारा cut work है वो बिल्कुल क्लियरली नज़र आए, ताकि हम उसको भी बना सकें। ये देखिए मैंने इतना कपड़ा कट कर लिया है जो उल्टी साइड पे फोल्ड किया था, जितना मुझे नीचे से कट नज़र आ जाए। ये देखें ये मुझे नज़र आ रहा है अब नीचे से कट। अब आपने जिस भी शर्ट पे या जिस भी ट्राउज़र पे बनाना है उसके ऊपर इस तरीके से रखना है। जो मेरे जो ये यहाँ पे sleeves हैं उसकी उल्टी साइड पे मैंने इसको रखा है इस तरीके से, ताकि जब मैं इसको फोल्ड करूँ तो जो फिनिशिंग है वो मेरी सीधी साइड पे आ जाए। बुकरम के बिल्कुल साथ साथ सिलाई लगा रही हूँ।
ये देखें, इसमें भी एक पैर का जो कपड़ा है वो छोड़ते हुए बाकी सिलाई के साथ साथ बिल्कुल इसको कट कर देंगे और मज़ीद इस पर भी छोटे छोटे कट लगा देंगे। ये देखें, अब इसको सीधी साइड पे फोल्ड करेंगे। मैंने sleeves की उल्टी साइड पे रख के इसकी इस तरीके से सिलाई लगाई थी। अब मैं इसको सीधी साइड पे फोल्ड करूँगी तो इस तरीके से कुछ शेप आएगी। अब आयरन के साथ इसको अच्छे से बिठा के सेट कर लेंगे। ये देखें, बिठा लिया है अच्छे से। अब बिल्कुल ये जो ऊपर वाली साइड पे हमने फोल्ड किया है, इसके किनारे किनारे पे सिलाई लगानी है हमने इस तरीके से, ताकि वो कपड़ा भी अंदर की तरफ अच्छे से बैठ जाए और जो हमारी सीधी साइड पे भी बहुत ही परफेक्ट फिनिशिंग आ जाए। ये देखें, बिल्कुल किनारे किनारे पे सिलाई लगानी है। आप किसी भी कलर कंट्रास्ट में बना सकते हैं। यहाँ पे देखें कितनी परफेक्ट शेप में ये cut work रेडी हुआ है और इसको बनाना बहुत ही आसान है। दोनों cut work जो मैंने आपको cutting करना सिखाए हैं, दोनों को इसी मेथड को फॉलो करते हुए आप बना सकते हैं। जो तकोनी शेप वाला मैंने आपको सिखाया है उसको भी सेम इसी शेप में इसी मेथड को यूज़ करते हुए आप बना सकते हैं किसी भी एरिया पे। यहाँ तक वीडियो देख लिए, वीडियो पसंद आई है मुझे लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। नेक्स्ट कौन सी वीडियोस देखना चाहते हैं ये भी ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब किए बिना भी बिल्कुल मत जाइएगा। नेक्स्ट अगेन बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगी। तब तक के लिए मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।